नमस्कार दोस्तों, कई बार ये मन में सवाल आता है और कई बार जब हम छोटे-छोटे पॉइंट्स के बारे में सोचते हैं जो सुशांत सिंह राजपूत के जीवन से जुड़ी हुई है, तो हमें ये साफ पता चलता है कि जो भी घटनाक्रम सुशांत के साथ हुआ वो एक बड़ी साजिश का हिस्सा था और लोगों ने उस साजिश के बाद इस घटना को एक अलग ही रूप देने की कोशिश करी, एक अलग ही नाम देने की कोशिश करी। लेकिन सुशांत की लाइफ स्टाइल से हम ये अंदाज़ा लगा सकते थे कि उनकी ज़िंदगी में आम और ख़ास के बीच कोई फ़र्क नहीं था, क्योंकि उसने अपना जो कैरियर की शुरुआत दिल्ली में थिएटर के ज़रिए की थी और वो टैलेंटेड एक्टर था, टैलेंटेड कह सकते हैं कि इंसान था। क्योंकि जब हम बात करते हैं उसकी स्टडी की तो वहाँ भी टॉप लेवल में, जब हम बात करते हैं समाज के लोगों से जुड़ने की तो वहाँ भी टॉप लेवल में, क्योंकि बहुत बार ऐसा देखा गया है कि जो अभिनेता हो जाते हैं, जो बड़े हो जाते हैं, वो तो सड़क के लोगों से बात तक नहीं करते। लेकिन सुशांत के बारे में ऐसा नहीं है। हम लगातार ये देखते रहते हैं कि सुशांत बिल्कुल ही ज़मीनी स्तर का लड़का था और वो लगातार जो भी सड़क पे भी होते थे उनसे भी बात करना, उनके साथ भी फ़ोटो खिंचवाना, ये उसके जीवनचर्या में शामिल था। और ये कह सकते हैं कि सुशांत का जो थिएटर का करियर था, जो दिल्ली से शुरुआत हुआ, उस वक्त सुशांत को एक थिएटर करने के लिए सिर्फ 250 रुपये मिलते थे, लेकिन उसके जुनून, जोश और उत्तेजना में कभी कोई कमी नहीं आई। इसलिए वो कभी रुका नहीं, कभी झुका नहीं, वो हमेशा आगे बढ़ता रहा। यहाँ तक कि उसके जो शर्मीला अंदाज था उसको bollywood के कुछ माफियाओं ने, कुछ बड़े कलाकारों ने नाजायज़ फ़ायदा उठाया। कई वीडियो हमने देखा कि कैसे उसे भरी महफिल में समाज के अंदर बेइज्जती किया जाता है। शाहरुख खान हो या सलमान खान, उन लोगों ने जो उसके साथ ट्रीट किया वो हम लोगों ने देखा है कई वीडियो में कि भरे स्टेज पे उसके साथ कैसा व्यवहार किया जाता है। लेकिन ये उसका सीधापन था कि उन्होंने कभी भी कुछ जवाब नहीं दिया। ये उनकी लाइफ स्टाइल थी कि उन्होंने अपने अभिनय के दम पर लोगों के दिलों में जगह बनाई, लोगों से खास रिश्ता बनाया और सुशांत एक अलग ही मुकाम हासिल किए bollywood की दुनिया में, या कह सकते हैं कि अपने जीवन में, जो आज भी उनके जो चहेते हैं, उनके जो प्रशंसक हैं, आज भी सुशांत के इंसाफ की लड़ाई लड़ रहे हैं और साथ ही साथ ये भी जानने की कोशिश कर रहे हैं कि 14 जून की घटना आखिर हुई कैसे और उस घटना में कौन-कौन लोग शामिल थे और ये किसने इतना बड़ा षड्यंत्र रचा था।
क्योंकि ये जानना सबसे बड़ा ज़रूरी है। सुशांत तो अब इस दुनिया से चले गए हैं, लेकिन उनके जाने की कहानी और जिसने भी इतना बड़ा गुनाह किया उसको सज़ा दिलाने के लिए उनके जो प्रशंसक हैं वो आज भी लड़ाई लड़ रहे हैं और ये लड़ाई वो लड़ते रहेंगे, क्योंकि एक ऐसा सीधा साधा कलाकार के साथ ये घटना जो हुआ है ये बर्दाश्त के काबिल नहीं है और ये इंसाफ की लड़ाई चलती रहेगी। जब तक इंसाफ नहीं मिलता है तब तक आवाज़ उठती रहेगी। जय हिंद, जय भारत।